इस साल की शुरुआत से ही ई डी काफी एक्टिव नजर आई है। मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में ई डी ने अब तक कई राज्य के कई मिनिस्टर्स को समन्स भेजकर पूछताछ शुरू कर दी है। दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल से लेकर झारखंड के सी एम हेमंत सोरेन और यहां तक कि बिहार के डिप्यूटी सी एम तेजस्वी यादव तक को भी ई डी ने अपने रेडार पर रखा है। जहां तेजस्वी यादव को दो समन्स और अरविंद केजरीवाल को चार समन्स भेजे गए हैं। आप सुनकर चौंक जाएंगे कि ई डी ने अब तक एक लैंड स्कैम के मामले में झारखंड सी एम हेमंत सोरेन को नौ समन्स भेजे हैं और हैरानी वाली बात तो ये है कि सोरेन ने इन नौ के नौ समन्स को इग्नोर किया है। हालांकि ऐसा करना उन्हें बहुत भारी पड़ा है जब ई डी ने उनसे पूछताछ करने के छह घंटे बाद उन्हें सीधे अरेस्ट कर लिया है। अपनी अरेस्ट को चैलेंज करते हुए फॉर्मर सी एम हेमंत सोरेन ने झारखंड High Court के साथ साथ Supreme Court का भी रुख किया है और दोनों कोर्ट ने इस मामले में अपनी क्या राय दी है ये हम आगे देखेंगे। हम ये भी देखेंगे कि Supreme Court में सोरेन को रिप्रेजेंट कर रहे सीनियर एडवोकेट्स कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु Singhvi ने ई डी को फटकारते हुए Supreme Court बेंच के सामने क्या पॉइंट्स रखे हैं। इकतीस जनवरी को जब ई डी ने झारखंड के फॉर्मर सी एम हेमंत सोरेन को अरेस्ट किया था, ये बात आग की तरह पूरे देश में फैल गई और एक बार फिर से ई डी पर ये इल्जाम लगने लगा कि वे बी जे पी अपोजिशन पार्टी को PM MOdi के कहने पर टारगेट कर रहे हैं। इस मामले में कांग्रेस भी पीछे नहीं रही और राहुल गांधी से लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी बी जे पी पर निशाना साधा और यहाँ तक ये भी कह दिया कि जो modi के साथ नहीं गया वो जेल ही जाएगा। और हेमंत सोरेन की अरेस्ट ने फेडरलिज्म की धज्जियां उड़ा दी है। इसी अरेस्ट को चैलेंज करते हुए एक फरवरी को हेमंत सोरेन की ओर से मौजूद होकर सीनियर एडवोकेट्स कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु Singhvi ने C J I D Y Chandrachud led bench के सामने इस मामले को अर्जेंट लिस्ट करने को कहा। सिब्बल ने सी जे आई को समझाते हुए कहा कि ई डी द्वारा ये अरेस्ट इलीगल है और ऐसे कैसे एक इंसान को अरेस्ट किया जा सकता है, वो भी एक स्टेट के सिटिंग सी एम को। सिब्बल ने ई डी को फटकारते हुए कहा कि वे देश के लॉ के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं and stated this court has to set out the contours of section nineteen P M L A. How can a man be arrested like this? It affects the polity of the country. हालांकि ई डी की ओर से मौजूद होकर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कपिल सिब्बल पर पलटवार करते हुए कहा कि वे इस मामले को लेकर Supreme Court के अलावा झारखंड High Court भी जा चुके हैं and stated it would be unfair to the high court because at their request the matter was kept today first on board and now posted to tomorrow. Sibal ने एस जी मेहता को समझाया कि वे ये मामला झारखंड High Court से विड्रॉ कर लेंगे। ये सारे पॉइंट सुनकर सी जे आई डी वाई चंद्रचूड़ ने इस मामले को अगले दिन यानी कि दो फरवरी के लिए अर्जेंटली लिस्ट कर दिया। आपको बता दें कि ये मामला एक फरवरी को झारखंड High Court में भी लिस्टेड था, पर जब सोरेन के काउंसिल ने acting chief justice Shri Chandrashekhar और जस्टिस अनुभव रावत चौधरी के डिविजनल बेंच को इस मामले को दोपहर बारह बजे लिस्ट करने को बोला, उन्होंने ऐसा करने से सख्त मना कर दिया और इसे भी दो फरवरी के लिए लिस्ट कर दिया। वहीं Supreme Court ने दो फरवरी को इस मामले में एक स्पेशल बेंच कंस्टिट्यूट की जिसमें जस्टिस संजीव खन्ना, बेला एम त्रिवेदी और एम एम सुंदरेश शामिल थे। इस हियरिंग के दौरान भी सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल, जो कि सोरेन को रिप्रेजेंट कर रहे थे, एक बार फिर से ई डी को टारगेट करते हुए नजर आए। हालांकि इस मामले की हियरिंग के शुरुआत में ही जस्टिस खन्ना ने सिब्बल से सवाल कर लिया कि वे लोग झारखंड High Court को छोड़कर सीधे Supreme Court क्यों आए हैं and asked why has he not approached the high court, why here Supreme Court directly. इधर सिब्बल ने वापस से Supreme Court बेंच को समझाया, we are dealing with a chief minister who has been arrested, see the evidence, this is not fair.
हालांकि जस्टिस खन्ना ने सिब्बल को बोला कि अगर ऐसे ही हम सभी को सीधे Supreme Court आने देंगे तो हमारे लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी and stated, courts are open to everybody. Second, high courts are constitutional courts. If we permit one person, then we have to permit everyone. Sibal ने वापस से जस्टिस खन्ना को समझाया कि your lordships have discretion. This is a case where that discretion ought to be exercised. पर Supreme Court बेंच उनके इस आर्ग्यूमेंट को सुनकर खुश नजर नहीं आई और Supreme Court के एक प्रीवियस ऑर्डर को भी रेफर किया, जिसमें Supreme Court की बेंच, जिसमें जस्टिस अनिरुद्ध बोस और बेला एम त्रिवेदी शामिल थे, ने नवंबर दो हज़ार तेईस में ही हेमंत सोरेन को ईडी के समन्स के रिगार्डिंग झारखंड High Court जाने की सलाह दी थी। वहीं ईडी की ओर से मौजूद होकर एएसजी एसवी राजू ने ये तक कह दिया कि ये एक मिनिस्टर है, इसलिए इतना लंबा मैटर चल रहा है, वरना एक कॉमन मैन को इतनी छूट कहाँ मिलती है। And stated, separate bench constituted, a common man would never get this benefits. इसका पलट जवाब देते हुए कपिल सिब्बल ने ईडी को वापस से टारगेट करते हुए कहा कि वे झारखंड की सरकार को गिराना ही चाहती थी और ऐसा ही हुआ है। They are trying to topple this government, that's a fact. हालांकि बेंच अपने फैसले पर टिकी रही और सोरेन को झारखंड High Court जाने को वापस से कह दिया and gave the order. This bench refuses to entertain Hemant Soren's plea under Article thirty two challenging his arrest but leaves it open to him to seek remedy before High Court under Article two twenty six. और इसी के साथ एक बार फिर से हेमंत सोरेन को निराशा हाथ लगी है। अब देखना ये होगा कि इस मामले में Supreme Court के मना करने के बाद झारखंड High Court का क्या फैसला रहता है। हेमंत सोरेन को अरेस्ट करने के पहले भी बहुत ही ट्विस्ट और टर्न्स देखने को मिले थे और बहुत ही अजीब मामले सामने आए थे। जब ये आशंका होने लगी थी कि ईडी झारखंड सीएम सोरेन को अरेस्ट करने वाली है और उनके दिल्ली रेसिडेंट पर जाकर रेड डाल दी, तो एकदम से खबर फैल गई कि हेमंत सोरेन एक दिन से लापता है। जी हाँ, आपने सही सुना। हालांकि कहा जा रहा है कि ये अफवाह भी अपोजिशन पार्टी बीजेपी द्वारा फैलाई गई थी, जो सोरेन पर ईडी की रेड और अरेस्ट को स्किप करने की वजह से निशाना साध रहे थे। और इन सब का पलटवार देते हुए सोरेन ने ईडी के ऑफिसर्स को डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करते हुए कहा कि वे अपने रांची के रेसिडेंस पर उनका इंतजार कर रहे हैं। घंटों चली पूछताछ के बाद सीएम सोरेन ने भी पलटवार करते हुए ईडी ऑफिशियल पर ही इकतीस जनवरी को एफआईआर रजिस्टर करते हुए उन्हें एससी एसटी एक्ट के तहत केस में नेम किया। सीएम सोरेन ने यह भी मेंशन किया अपने एफआईआर में कि उन्हें और उनकी फैमिली को ईडी टीम द्वारा काफी टॉर्चर किया गया है। पूछताछ के बाद जहां ईडी ने सोरेन को अरेस्ट किया तो इस मामले में एक और ट्विस्ट बाकी था। ईडी की टीम के साथ सीएम सोरेन सबसे पहले गवर्नर सीपी राधाकृष्णन के पास राजभवन रांची पहुंचे, इसलिए क्योंकि ईडी की टीम से सोरेन ने रिक्वेस्ट की कि वे सबसे पहले गवर्नर को अपना रेजिग्नेशन सबमिट करेंगे, तभी उसके बाद उनकी गिरफ्तारी के मेमो पर साइन करेंगे, जिससे ईडी ने भी अग्री किया। सीएम सोरेन गवर्नर को अपने रेजिग्नेशन देने के बाद सीधा अपने घर आए, जहां से ईडी की टीम उन्हें अरेस्ट करते हुए लेते गई। एक और जहां सीएम सोरेन ने इसके पीछे अपोजिशन का हाथ होने का हवाला दिया है, वहीं ईडी ने पाया E D's investigation has uncovered a pattern of illegal transactions and land acquisitions with Soren allegedly playing a key role in the scam. The charge sheet filed by the E D details the fraudulent acquisition of prime land parcels, including defense land, valued at over rupees seventy-four crore at current market prices. The modus operandi involved the creation of backdated deeds, falsification of records, and the use of fake stamps and seals to simulate legitimate transactions. इन सब के बावजूद भी हेमंत सोरेन ने इन सारे एलिगेशंस को झूठा और फ्रॉड बताया है और इन सब के पीछे बीजेपी की साजिश है। He stated, The arrest is a part of a well orchestrated conspiracy which has been given shape at the annual of the general election slated in a few months. आपको बता दें कि इस केस में चौदह से भी ज्यादा लोग अब तक अरेस्ट हो चुके हैं, जिसमें दो हज़ार ग्यारह batch I A S officer Chhavi Ranjan, who served as director of the state social welfare department and deputy commissioner of Ranchi भी शामिल है। The E D filed a prosecution complaint on June twenty-third, two thousand sixteen in connection with the case under section forty-five of P M L A against Soren, Ranjan, nine others and three companies. एक सिटिंग सी एम को ऐसे अरेस्ट होता देखना हम सभी के लिए ही शॉकिंग था, इसलिए भी ये न्यूज ऐसे फैल चुकी है। अब जो हेमंत सोरेन सी एम नहीं रहे तो उनकी जगह अब चंपाई सोरेन लेने वाले हैं। ये बात झारखंड मिनिस्टर आलमगीर आलम ने मीडिया को बताते हुए कहा। Hemant Soren has resigned from the post of C M. We have the support of forty-seven M L As. We have proposed to form a new government. Champai Soren will be our new C M. We have not been given time for swearing in. दो हज़ार चौबीस लोकसभा इलेक्शंस के पहले झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा की हालत काफी खराब हो गई है जब से उनके चीफ अरेस्ट हुए हैं। तो अब देखना ये होगा कि इलेक्शंस के समय तक क्या झारखंड मुक्ति मोर्चा की हालत सुधरेगी या नहीं। इस न्यूज से जुड़े रहने के लिए कीप फॉलोइंग Law Chakra.